Welcome friends, आप सुरीका फिर से एक बार स्वागत है Crazy 4 Movies में दोस्तों, फाइनली प्रभास 20 का first look और title announcement हो चुका है और हमेशा की तरह फिर से एक बार तेलबू film का जो title था film के official announcement से पहले ही leak हो गया था जियां दोस्तों, आपको अगर याद होगा आज से 15-20 दिन पहले social media पर एक title आया था जिसका नाम था राधे शाम तब मुझे भी नहीं लगा था कि ये film का title होगा पर लीजे दोस्तों, फिर से जो title leak हुआ था वही film का असली title निकला और प्रभास 20 का जो title रखा गया है, वो है राधे शाम तो title को देखकर साफ जाहिर हो रहा है कि ये एक romantic drama film होने वाली है जिसके film के announcement के समय ही पता चल गया था कि ये एक romantic drama film होने वाली है और ऐसा भी कहा जा रहा था कि ये शायद एक periodic romantic drama film हो सकती है जहांपर हमें पुराने समय के कुछ scenes या पुराने समय की कहानी देखने को मिल सकती है तो आए देखते हैं कि इस poster से हमें क्या देखने को मिल रहा है क्या ये poster को ज़्यादा reveal कर रहा है या नहीं या फिर इस poster में काफी कुछ छुपाने की कोशिश की गई है या नहीं तो अगर पोस्टर पर यहां पर आप देख सकते हूँ, बैग्राउन में आपको काफी सारे किले नजर आ रहे होँगे और इस किले को देख के कह सकते हैं कि ये एक पुराने टाइम की स्टोरी हो सकती है और इस पूरे पोस्टर का जो एक एन्वारमेंट प्रियेट करने की देखने को मिल SAKTIN है वहीं दुसी तरफ बात करें यहांपे प्रभास और पूजा हेग्ड़े की इन किलों के बीच में उर इस पूरे जील दिखाने की कोशिश की गई है तो यहाँ पर परवत और नदी का एक मिलन होता हुआ दिखाया जा रहा है बात करें इन दोनों के कॉस्ट्यूम की तो फिर उन दोनों के आउट्फिट को देखकर मैं इतने कॉंट्विडेंक के साथ नहीं के सकता हूँ कि यह आउट्फिट कॉंसेर्ट टाइम का है आज के टाइम में भी ऐसे आउट्फिट्स देखने को मिल जाते हैं तो हो सकता है कि यह जो फिल्म है हमें दो अलग-अलग टाइम की कहानिया दिखा सकती है एक backstory होगी जो ancient time की हो सकती है और दूसरी जो कहानी होगी शायद यहां की हो सकती है या फिर इंडिया की हो सकती है तो जैसा कि इससे पहले कुछ खबरे भी लीख हुई थी कि शायद इस विल्म की जो कहानी होगी वो पैरिस में पैरिस पर आधारित होगी तो हो सकता है कि जो ancient कहानी होगी जो पुरानी कहानी होगी वो पैरिस की लव स्टोरी हो सकती है और जो recent time की कहानी होगी वो शायद हो सकता है कि इंडिया की या फिर हमारे यहां की कहानी हो सकती है पर poster को देखके इतना कुछ confidence के साथ नहीं कहा जा सकता बात करें यहाँ पर प्रभास के लुक की तो यही अगर प्रभास का इस फिल्म में लुक होने वाला है तो कहना चाहूंगा इस look में वो काफी ज़ादा handsome और काफी clean look है और काफी gentle look यहाँ पर उनका नजर आ रहा है और इस look में वो सही में काफी जच रहे हैं तो बात करें इस film के director की तो इस film को direct किया है राधा कृष्ण कुमार ने जिनकी ये दूसरी ही film है जी हाँ इन्हों ने इससे पहले जील नाम की film direct की थी जिसमें हमें गोपी चन नजर आये थे तो वो जो film थी वो box office पर इतनी जादा चली नहीं थी तो प्रभास की जो पिछली film थी यानि कि साहू वो भी एक ऐसे director के साथ थी जिनकी वो दूसरी ही film थी उससे पहले उन्होंने सिर्फ एक film की थी और उनकी वो दूसरी film थी तो यहाँ पर प्रभास फिल से एक ऐसे director के साथ film करने जा रहे हैं जिनके पास पूरा एक film direct करने का जो experience है वो इतना जादा नहीं है और जो सुजीत की जो पहली film थी वो तो super hit थी पर यहाँ पर राधा कृष्णकुमार की जो पहली film थी वो इतनी जादा चली नहीं थी तो यहाँ पर देखना काफी interesting रहेगा कि इस film में वो किस किसम का अपना direction और अपना talent दिखाते हैं वैसे अभी इस film के teaser trailers आना बाकी है तो देखते हैं कि यह film किस type की होने वाली है और poster को देखकर ऐसा लग रहा है कि कहीं न कहीं इस poster को मैंने पहले भी देखा है पर मुझे पूरी तरह से इतनी जल्दी याद नहीं आ रहा है क्योंकि मैं तुरंथ वीडियो बना रहा हूं तो मुझे इतना याद नहीं है तो यह film जो है इस साल नहीं आ रही है यह film 2021 में आएगी poster में लिख दिया है तो देखते हैं फिल्म कैसी रहती है मुझे काफी उमीद है इस फिल्म से साहों के बाद आपको यह poster कैसा लागा मुझे comment box में जरूर बताएगा तो दोस्तों यह तक आज कमरें छोटा सा वीडियो उमीद करते हैं आपका चैनल वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आते हैं वीडियो लाइक उश्यद जरूर कीजेगा मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर